तो गाइस जब कोर्ट में फैसला सुनाई दिया जाता है कि तुम अपने पापा के पास रहना चाहती हो या आशिका के पास रहना चाहती हो, और तभी सही कहती है कि मैं मेरी परी आंटी के साथ रहना चाहूँगी, जिसे सुनकर आशिका और रजत और सारे के सारे लोग बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाते हैं।
है।
और तभी जज कहने लगती है कि मिस्टर परी, आपका इस सही के साथ क्या रिश्ता है? और तभी सभी कहने लगती है कि कुछ रिश्तों के नाम ही नहीं होते और हमारे भी रिश्तों का कोई नाम नहीं है। और दुनिया में सिर्फ़ दो ही तरह के रिश्ते होते हैं, एक खून के रिश्ते और एक दिल के रिश्ते। और खून के रिश्ते बायोलॉजिकल होते हैं और दिल के रिश्ते मैजिकल होते हैं, ऐसा सभी कहने लगती है। और सही और मेरा रिश्ता भी मैजिकल रिश्ता है। और फिर घर में सभी के पापा और रजत के पापा बात करने लगते हैं कि हमें उन दोनों की शादी करवा देनी चाहिए और सभी को एक बच्ची मिल जाएगी और रजत को अपनी बेटी संभालने के लिए माँ मिल जाएगी। और गाइस आने वाले एपिसोड में रजत और सभी की शादी होने वाली है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो पर क्लिक कर दीजिएगा। और ऐसी इंफॉर्मेशन अपडेट देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।